नमस्कार दोस्तों, AjaySahuOnlineClasses में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे 23 से 30 अक्टूबर तक के करंट अफेयर। छत्तीसगढ़ के सारे इसमें जो टॉपिक जो मैंने लिखा है वो सब हम कवर करेंगे। ये कुछ हमारे सोशल लिंक है जिनसे आप जुड़ सकते हैं। पहले हम पिछले वीडियो से जो क्वेश्चन बनते हैं उनको हम नज़र डालेंगे, उसका जो आंसर है आपको कमेंट बॉक्स में करना है। सबसे पहला जो प्रश्न है, सुपरबेड़ा स्वास्थ्य शिविर किस जिले में संबंधित है? ठीक है, धमतरी, गरियाबंद, सुकमा, बस्तर। हाल ही में इसका आयोजन किया गया था, तो इसका आपका आंसर देना है। दूसरा प्रश्न है, इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय में परिवर्तनकारी जो चावल है, प्रजनन पर जो विषय है, उस पर कितने दिनों की कार्यशाला का आयोजन किया गया है? ऑप्शन है एक, दो या तीन। तीसरा प्रश्न है, दिव्यांग विशेष शौचालय जो योजना है वो किस योजना की उपयोजना है? तो ऑप्शन है आपके पास स्वच्छ भारत ग्रामीण या शहरी या मेरा देश या इनमें से कोई नहीं। चौथा है, नवाचार के सूचकांक में जो नीति आयोग और, और इंस्टीट्यूट फॉर कंपटीशन के द्वारा जो जारी किया गया है उसमें छत्तीसगढ़ का जो रैंकिंग है वो क्या है? ग्यारह, पंद्रह, सोलह या इनमें से कोई नहीं। पांचवा और आखिरी हमारा प्रश्न है, नगर निगम चुनाव में जो व्यय सीमा है आबादी के अनुसार जो है डिसाइड किया गया है, लेकिन तीन लाख से अधिक आबादी के लिए कितनी रखी गई है? तो पाँच लाख, तीन लाख, दो लाख या एक लाख। इन सारे क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। अब हम देखेंगे पहला जो हमारा करंट अफेयर है, मुख्यमंत्री किसान कर्ज माफी। ठीक है, किसानों की कर्ज माफी बार बार नहीं की जाएगी, ऐसा मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने कहा है। कर्ज माफी का वादा एक बार के लिए किया गया था। चुनाव के दौरान जो है घोषणा पत्र में जो किया गया जो अ, समर्थन मूल्य है, उसी समर्थन मूल्य पर जो है धान की खरीदी सरकार हर साल करेगी। और एक और चीज़ इन्होंने कहा है कि जो ऑनलाइन टेंडर की जो व्यवस्था की गई है वो बस्तर ज़िले में जो है नहीं की जाएगी, और जितने भी नक्सल प्रभावित जो क्षेत्र हैं वहाँ पर जो है ऑफलाइन टेंडर किया जाएगा और लोकल लोगों को जो है रोजगार दिया जाएगा। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक जो मेन फैक्ट है पहले करंट अफेयर से। सेकंड है हमारा मुख्यमंत्री फसल सर्वे। ठीक है, तो जो अभी हाल ही में जो असमय बारिश हुई है उसके चलते जो है फसलों को क्षति जो पहुंची है उसको आकलन करने के लिए मुख्यमंत्री जी ने सभी जिलों के जो कलेक्टर हैं उनको निर्देश दिए। साथ ही मुख्य सचिव से भी जो है जिलों में बारिश के कारण जो क्षति हुई है उसका जो रिपोर्ट है उसको सौंपने के लिए मुख्यमंत्री जी ने कहा है, ताकि जो प्रभावित जो किसान हैं उनको हर संभव जो है मदद मिल सके। तीसरा हमारा करंट अफेयर है, पीडीएस से जो है गुड़ का वितरण किया जाएगा। ठीक है, बस्तर क्षेत्र में जो है सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी कि पीडीएस के तहत जो है उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से जल्द ही गुड़ का भी वितरण किया जाएगा। खाद्य मंत्री अमरजीत भगत की अध्यक्षता में मंत्रालय में हुई बैठक में इस निर्णय को लिया गया है। इस बैठक में जो है इस वर्ष होने वाले चावल उपार्जन कार्य के लिए प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से एक सौ आठ कर्मियों की सेवाएं लेने पर भी जो है सहमति बनाई गई है, और साथ ही जो चना वितरण है उस पर भी कार्य की समीक्षा की गई है।
फोर्थ हमारा करंट अफेयर है जो सरस मेला है, ठीक है, ये क्या है? तो ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया है सरस मेला। हस्त, इसमें क्या किया गया है, छत्तीसगढ़ के जो हस्तशिल्प और हथकरघा जो उत्पाद है वो वहाँ पर लोगों को लुभा रहा है। मेले में छत्तीसगढ़ के व्यंजनों और मसालों के स्टॉल लगाए गए हैं। प्रदेश के बिहान स्व सहायता समूह के द्वारा जो है यहाँ पर जो है छत्तीसगढ़ी व्यंजनों की बिक्री की जा रही है। मेले में कोरिया जिले के किसानों के द्वारा जो है उत्पादित विभिन्न प्रकार के मसाले भी यहाँ पर बेचे जा रहे हैं, ठीक है। तो ये सरस मेला है जो कहाँ आयोजन हो रहा है इसका, दिल्ली में, ठीक है। पांचवा हमारा जो करंट अफेयर है वो है शासकीय पदोन्नति, ठीक है। राज्य राज्य शासन ने सरकारी कर्मचारियों की पदोन्नति में लगी रोक को हटा दिया है। इस संबंध में राज्य शासन द्वारा लोक सेवा पदोन्नति नियम में संशोधन की अधिसूचना और पदोन्नति में आरक्षण के लिए मॉडल रोस्टर जारी कर दिया गया है। इससे सरकारी सेवाओं में जो है सेवकों की इस साल फरवरी माह से रुकी जो पदोन्नति है उसकी प्रक्रिया जो है शुरू हो जाएगी। अधिसूचना के अनुसार पदोन्नति में अनुसूचित जाति के कर्मचारियों को तेरह परसेंट और जनजाति के कर्मचारियों को बत्तीस परसेंट का आरक्षण मिलेगा। संशोधित पदोन्नति नियम के अनुसार चतुर्थ श्रेणी से लेकर के प्रथम श्रेणी तक के कर्मचारियों को पदोन्नति का लाभ मिलेगा, ठीक है। तो ये जो है एक प्रकार का रोस्टर है, इसके बारे में जानकारी था। छठवां हमारा जो करंट अफेयर है वो है राज्योत्सव में जो है मुख्य अतिथि के तौर पर जो है इस बार जो है कांग्रेस की जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं सोनिया गांधी शामिल होंगी। इस बार जो है राज्योत्सव जो है तीन नवंबर से लेकर के एक से तीन नवंबर तक के होगा, ठीक है। ये होगा रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में। सातवां हमारा जो करंट अफेयर है वो बिलासा हैंडलूम एम्पोरियम जो है दिल्ली में जो है इसका खुला है। दिल्ली में छत्तीसगढ़ हर हस्तशिल्प की झलक जो है कारीगरों का हुनर नज़र यहाँ पर नजर आएगा। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने आज नई दिल्ली के छत्तीसगढ़ भवन में बिलासा हैंडलूम एम्पोरियम का जो है शुभारंभ किया है। इसके माध्यम से जो है दिल्ली वासियों को छत्तीसगढ़ के हैंडलूम उत्पाद जो है अब आसानी से मिल सकेंगे। इस एम्पोरियम में छत्तीसगढ़ के कुशल कारीगरों की कलाकृतियों जैसे कि कोसा सिल्क साड़ी जो है, मैनपाट में बसे तिब्बतियों के द्वारा बनाए गए कालीन और ऊनी कपड़े इत्यादि जो है उपलब्ध कराए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारा चित्रकोट उपचुनाव, ठीक है, इसमें किसने जीत हासिल की है उसके बारे में हम जानेंगे। चित्रकोट विधानसभा उपचुनाव में कांग्रेस ने जीत हासिल की है। कांग्रेस के उम्मीदवार राजमन बेंजाम ने अपने निकटवर्ती प्रतिद्वंदी जो भाजपा उम्मीदवार हैं लच्छूराम कश्यप को जो है सत्रह हजार सात सौ बैसठ मतों से जो है हराया है। तो इतना आपको याद रखना है। और इस प्रकार से जो है इस जीत के कारण ही बस्तर संभाग के जो जितने भी बारह सीट हैं उन पर जो है अब कांग्रेस की जो है सीटें हैं, ठीक है। तो ये है राजमन बेंजाम।
नौवां है राष्ट्रीय पंचायत अवार्ड, ठीक है। तो ये क्या है? केंद्र सरकार ने छत्तीसगढ़ के 11 जिला, जनपद और ग्राम पंचायतों को राष्ट्रीय पंचायत अवार्ड से सम्मानित किया है। योजनाओं के प्रभावी क्रियान्वयन और ग्राम सभाओं के सार्थक आयोजन और उत्कृष्ट कार्यों के लिए इन पंचायतों को ये पुरस्कार जो है दिया गया है। नई दिल्ली में आयोजित पुरस्कार समारोह में छत्तीसगढ़ के पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री टी एस सिंहदेव ने केंद्रीय जो पंचायत मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर के हाथों जो है पुरस्कार जो है ग्रहण किया है। छत्तीसगढ़ को पंचायतों के सशक्तिकरण और सूचना तकनीकी के प्रभावी उपयोग के लिए ई पंचायत पुरस्कार से नवाजित किया गया है, ठीक है। आईसीटी यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो इस पर जो है जो है छत्तीसगढ़ को इस चीज़ के लिए दे, पूरे देश में जो है तीसरा स्थान मिला है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा धान किस्म के लिए पुरस्कार। केंद्र सरकार ने धान की दुर्लभ किस्मों के संरक्षण और संवर्धन के लिए छत्तीसगढ़ के आदर्श महिला समूह को 10 लाख रुपए के पादप जीनोम सेवियर पुरस्कार से सम्मानित किया है। नई दिल्ली में आयोजित सम्मान समारोह में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने पाटन विकास खंड के ग्राम तर्रा के आदर्श जो महिला समूह है उसके सदस्यों को इस पुरस्कार से सम्मानित किया है, ठीक है। तो ये नाम याद रखना है और जगह का नाम आपको याद रखना है। इसके साथ ही कृषि विज्ञान केंद्र धमतरी के मार्गदर्शन में पारंपरिक जो देसी बैगन होती है उसकी किस्म से विकसित निरंजन भाटा के जो संरक्षण है उसके लिए ग्राम धूमा के प्रगतिशील जो कृषक हैं लीला राम साहू को पादप जीनोम सेवियर पुरस्कार के रूप में डेढ़ लाख रुपए इनको भी मिला है, ठीक है। इनके जगह और इनका नाम आपको याद रखना है। इस मौके पर इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के जो कुलपति हैं डॉक्टर एस के पाटिल, वो भी यहाँ पर मौजूद थे। नेक्स्ट है हमारा ग्यारहवां करंट अफेयर लोकवाणी। लोकवाणी के लिए आपको बस ये याद रखना है कि इसका थीम क्या है, इसका विषय क्या है, ठीक है। तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की मासिक जो रेडियो वार्ता जो लोकवाणी है उसकी चौथी कड़ी का प्रसारण आगामी जो है कब होगा, दस नवंबर को होगा। इस बार जो है इसका जो विषय है नगरीय विकास का नया दौर है, ठीक है। तो ये सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इस संबंध में कोई भी जो व्यक्ति है आकाशवाणी रायपुर के दूरभाष नंबर जो दिया है उस पर जो है कॉल करके अपने जो क्वेश्चन है या डिस्कशन है उसको रिकॉर्ड करवा सकते हैं। बारहवां हमारा जो टॉपिक है वो है विधानसभा सत्र। छत्तीसगढ़ विधानसभा का जो शीतकालीन सत्र है आगामी 25 नवंबर से शुरू होगा। डेट आपको याद रखना है, ये जो है 6 दिसंबर तक के चलेगा। इसमें 10 बैठक होंगी। विधानसभा सचिवालय ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दिया है, ठीक है। तो ये विधानसभा सत्र के बारे में है। इसमें जो छत्तीसगढ़ नगर पालिका निगम और नगर पालिका जो संशोधन विधेयक है उस पर जो है चर्चा इसमें जो है जो इसमें होगा, ठीक है।
तेरहवां है हमारा जो टॉपिक है वो है रीपोल या फ्री टेस्ट। ये क्या चीज़ है? तो ये छत्तीसगढ़ ने देश में एक बार फिर रीपोल फ्री स्टेट होने का जो कीर्तिमान है वो स्थापित किया है। इसका मतलब क्या है कि छत्तीसगढ़ देश का इकलौता ऐसा राज्य है जहां पर पुनर्मतदान की स्थिति निर्मित नहीं होती है, ठीक है, चाहे वो विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा हो या दंतेवाड़ा का उपचुनाव हो, ठीक है। तो इस प्रकार से जितने भी चुनाव हैं कोई भी कैटेगरी में छत्तीसगढ़ में यह रीपोल वाली जो स्थिति है वो नहीं होती है। सभी तरह के निर्वाचनों में छत्तीसगढ़ ने ये उपलब्धि हासिल की है और इस प्रकार जो है कुशल निर्वाचन प्रबंधन के कारण जो है छत्तीसगढ़ पूरे देश में जो है मॉडल के रूप में उभरा है। पंद्रहवां जो टॉपिक है वो है प्लास्टिक प्रतिबंध से रिलेटेड है। प्रदेश में सिंगल यूज जो प्लास्टिक है उसके उपयोग से होने वाले पर्यावरण प्रदूषण और कचरे को देखते हुए राज्य शासन ने प्लास्टिक बोतलों और प्लास्टिक कैप के उपयोग पर जो है प्रतिबंध लगाने का निर्णय लिया है। शासन के निर्णय के अनुरूप जो है आबकारी विभाग द्वारा जो है आगामी एक दिसंबर से देसी मदिरा में उपयोग आने वाली प्लास्टिक बोतलों और विदेशी मदिरा में लगने वाले प्लास्टिक सीलिंग कैप का उपयोग नहीं करने के संबंध में आदेश जो है जारी कर दिया है। नेक्स्ट है हमारा गोबर दिए, ठीक है। तो ये कहाँ हुआ, इसको कौन बनाया, इसके बारे में आपको जानना जरूरी है। बालोद जिले में स्व सहायता समूह से जुड़ी महिलाएं जो है गोबर से रंग बिरंगे जो है दिए बना करके एक और अपनी आर्थिक ज़रूरतों को पूरा कर रही हैं, तो दूसरी ओर क्या कर रही हैं, वो पर्यावरण संरक्षण का जो है संदेश दे रही हैं, ठीक है। बिहान योजना के तहत ये महिलाएं बड़ी संख्या में दिए बना करके बाजार में बेच रही हैं। स्व सहायता समूह की एक सदस्य मिलोतिन ठाकुर ने बताया कि दिए जो है बनाने में उनके परिवार की अब जो आर्थिक स्थिति है उसमें सुधार आ रहा है, ठीक है। और इसी प्रकार जो है कोरिया जिले के जो है प्लास्टिक मुक्त बनाने के लिए वहाँ के कलेक्ट्रेट जो परिसर है परिसर है उसमें मिट्टी के दियों की बिक्री की गई है। इस अवसर पर जिला पंचायत की सीईओ तुलिका प्रजापति ने आमजन से प्लास्टिक से परहेज करने और मिट्टी के दियों का उपयोग करने की अपील की गई है, ठीक है। तो ये जो है इन्वायरमेंट के मुद्दे पर अगर आपको निबंध लिखना है तो उसमें छत्तीसगढ़ की जो भूमिका है उसके अनुसार आप जो है यहाँ पर वर्णन कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो सत्रहवां है हमारा जो है गौठान दिवस। प्रदेश में 28 अक्टूबर को जो है गोवर्धन पूजा का तिहार गोठान दिवस के रूप में जो है मनाया गया। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के रायपुर स्थित निवास में सुबह साढ़े दस बजे से गौठान दिवस के कार्यक्रम आयोजित किए गए। इसके तहत जो है क्या किया गया, गोवर्धन पूजा और राउत नाचा का आयोजन किया गया। इस आयोजन में बड़ी संख्या में आम नागरिक भी शामिल हुए, ठीक है। तो ये कुछ जो आज के महत्वपूर्ण करेंट अफेयर थे और इसका PDF आपको पूरा डिटेल में आपको मिल जाएगा हमारी वेबसाइट में, तो वहाँ से जाकर के आप डाउनलोड कर सकते हैं। यदि अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।